Rohit from Mahajan Trader. So guys आज हम बात करेंगे Vodafone Idea के बारे में। सो गाइस Vodafone Idea और नोकिया ने मिलकर एक बड़ा धमाका कर दिया है और एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ है गाइस जो आपको जानना चाहिए, तो इस वीडियो में उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं और साथ ही हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी देखेंगे, जैसे इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स, Vodafone Idea के इंपॉर्टेंट लेवल्स को भी हम चेक करेंगे। और काफ़ी लोग पॉजिटिव है और काफ़ी लोग नेगेटिव भी है Vodafone Idea को लेकर। तो हम यहाँ पर एनालिसिस करने वाले हैं कि क्या आगे हो सकता है और क्या न्यूज़ है वो भी हम देखेंगे और किस प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं वो भी हम देखने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पर Vodafone Idea को लेकर काफ़ी कुछ बातें होने वाली है और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो गाइस करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं Vodafone Idea के ऊपर। सो गाइस बात कर रहे हैं Vodafone Idea Ltd के बारे में। एक टेलीकॉम सेक्टर की कंपनी है गाइस और इसके करंट प्राइस की अगर बात कर लूँ तो करंट प्राइस इसका चल रहा है दस रुपये पैंसठ पैसे का। अभी की बात कर रहा हूँ मैं मॉर्निंग में, और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फिफ्टी पैसे के आसपास इस ऊपर की ओर जाता हुआ नज़र आ रहा है। ज़ीरो पॉइंट फोर्टी सेवन परसेंट के हिसाब से ऊपर जा रहा है गाइस। और अब देखेंगे इसमें क्या न्यूज़ है और यहाँ पर चलते हैं, इसमें न्यूज़ क्या आई है वो हम पहले डिस्कस कर लेते हैं, फिर इसके चार्ट को भी हम देखेंगे कि क्या हो सकता है। सो गाइस यहाँ पर न्यूज़ की मैं बात कर रहा था और न्यूज़ को अगर मैं यहाँ पर पढ़ लूँ तो Vodafone Idea the telecom operator said it has successfully demonstration 5G voice over new radio VoNR के नाम से जिसे जाना जाता है, capability with its technology partner Nokia. और जो इनका टेक्नोलॉजी पार्टनर है नोकिया, उनके साथ इन्होंने यहाँ पर 5G voice over new radio के साथ यहाँ पर कैपेबिलिटी चेक की है। और यहाँ पर अगर देखा जाए during the 5G trials currently under way in Gandhinagar Gujarat, तो उन्होंने ये जो टेस्ट किया है, ये जो ट्रायल किया है, एक गांधीनगर गुजरात में किया है और गाइस ये सक्सेसफुल रहा है, ये डेमोन्स्ट्रेशन सक्सेसफुल रहा है और ये एक अच्छी न्यूज़ है। और नोकिया भी छोटा ब्रांड नहीं है गाइस, काफ़ी बड़ा ब्रांड है और काफ़ी टाइम से चलते आ रहा है। और Vodafone Idea तो आपको पता ही है, टेलीकॉम सेक्टर में अगर जियो और एयरटेल के बाद जिसका नाम आता है Vodafone Idea है। एक अगर मैं एक चीज़ बताऊँ तो Vodafone Idea का नाम आप पहले भी लोगे तो भी चलेगा, क्योंकि काफ़ी पुरानी कंपनी है और आने वाले टाइम में अगर ऐसे ही ये चलते रहें तो बिल्कुल यहाँ पर ये आगे जाएंगे। और कहीं ना कहीं गाइस यहाँ पर इंडियन ही नहीं, जो फॉरेनर इन्वेस्टर्स हैं यहाँ पर भी उन्हें फंड रेजिंग के लिए मनाया जा रहा है। और काफ़ी कुछ चीज़ें हैं Vodafone Idea को लेकर। और प्राइस कहाँ पर चल रहा है गाइस, दस रुपये के अराउंड ही ये ट्रेड कर रहा है काफ़ी टाइम से। सो, आगे बढ़ते हैं, इसके चार्ट को भी अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो आपको कुछ चीज़ें यहाँ पर क्लियर होगी, क्योंकि यहाँ पर न्यूज़ के साथ साथ टेक्निकली भी यहाँ से हमें देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर गाइस हमने पहले भी इसका एक सिंपल सा चार्ट एनालिसिस किया था और उसके बेसिस पे मैंने कुछ यहाँ पर एक सिंपल सी ट्रेड लाइन बना दी थी और यहाँ पर मैंने इस पैटर्न को यहाँ पर बनाया था और यहाँ पर मैंने क्लियरली बोला था कि गाइस सिर्फ आपको ब्रेकआउट का वेट करना है, ब्रेकआउट का वेट करना है, आपको अच्छा प्रॉफिट इसमें बनेगा। और दस रुपये के ही अराउंड मैंने बोला था खरीदारी करने के लिए और सोलह से सत्रह रुपये तक स्टॉक गया था। तो क्या था मेरा एनालिसिस, सिंपल सा था, यहाँ पर सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर गया था, आ, एक रेजिस्टेंस लेके नीचे आया था, यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर यहाँ से सीधा मिला एक ब्रेकआउट और सीधा हाई लगाया था गाइस। तो हमें लग रहा था कि इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जाएगा, एक इंपॉर्टेंट लेवल था पहले, और फिर यहाँ से अचानक से डाउन ट्रेंड में आना स्टार्ट हो गया। आप देख सकते हो बड़ा गैप डाउन हुआ, फिर ये कंटिन्यूसली एक स्लाइड वाइज नीचे आना स्टार्ट हो गया है। सो गाइस यही नहीं, आगे बढ़ते हैं और इस पैटर्न को भी आप समझने की कोशिश करोगे तो मैंने इस पैटर्न को जूम आउट करके बनाया है। यहाँ पर इस चीज़ को मैंने यहाँ पर जूम करके बनाया है और यहाँ पर भी आपको एक पैटर्न देखने को मिल जाएगा, एक फॉलिंग वेज पैटर्न टाइप आपको एक सिनेरियो देखने को मिल रहा होगा गाइस। और यहाँ पर सिंपल सा एनालिसिस है, यहाँ पर सपोर्ट है स्टॉक के पास, यहाँ पर रेजिस्टेंस है, फिर सपोर्ट है, फिर रेजिस्टेंस है, हमें हमारे लेवल मिल गए हैं। और गाइस यहाँ पर आपको वेट करना है, अगर जैसे ही यहाँ पर ब्रेकआउट मिलता है तो आप बाई की ओर जाने की सोच सकते हो, ऊपर की ओर ये मोमेंटम आ सकता है फिर से तेरह रुपये के आसपास, तेरह से चौदह रुपये के आसपास यहाँ पर टारगेट आप रख के चल सकते हो एज ए शॉर्ट टर्म। और हो सकता है कि ये यहीं पर जैसे यहाँ पर रेजिस्टेंस लेके नीचे आया, यहाँ पर रेजिस्टेंस लेके आया नीचे आया, यहाँ पर रेजिस्टेंस लेके नीचे आया, तो यहाँ पर भी ये रेजिस्टेंस लेके नीचे आ सकता है, बट यहाँ पर कहीं ना कहीं सपोर्ट लेके फिर ये बुल रन में भाग सकता है। तो कुछ लेवल्स हैं जो आपको ध्यान में रखने होंगे। और गाइस वही अगर देखें तो यहाँ पर भी एक पैटर्न मैं आपको बता दूँ तो यहाँ पर भी हमें Vodafone Idea कहीं ना कहीं बेयरिश लग रहा है। और कैसे बेयरिश मैं बोल रहा हूँ, तो यहाँ पर अगर देखो तो स्टॉक में जैसे इस पर्टिकुलर लेवल पे जो पैटर्न बन रहा है वैसा ही पैटर्न कुछ यहाँ पर भी बना था, बट एक बड़ा स्पाइक आके सीधा ही ऊपर की ओर चले गया था। तो मैं आपको एक क्लियर कर देता हूँ, देख लो यहाँ पर एक सपोर्ट लिया है, यहाँ पर एक सपोर्ट लिया है, फिर यहाँ से Vodafone Idea में एक बड़ा स्पाइक आया ऊपर की ओर, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस फिर रेजिस्टेंस, फिर यहाँ पर कई बार मल्टीपल टाइम्स इसने उस लेवल को यहाँ पर टेस्ट किया, फिर यहाँ पर नीचे आया, यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर जा रहा है और यहाँ से एक परफेक्ट इसे रिजेक्शन मिला है।
बिल्कुल एक परफेक्ट रिजेक्शन मिला है। तो गाइस ऐसे पैटर्न्स को आपको अपने टाइम फ्रेम में रखने ही चाहिए, अपने वॉच लिस्ट में आपको रखना ही चाहिए। अब बड़े-बड़े टाइम फ्रेम से लेके छोटे-छोटे टाइम फ्रेम तक के जो पैटर्न हैं उन्हें, और वही अब मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न का टाइप अगर बन जाता है तो हो सकता है ये नीचे आ जाए, सात रुपये के से भी नीचे का लेवल पे सपोर्ट ले। बट कहीं ना कहीं गाइस न्यूज़ का अगर अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है तो यही से ऊपर की ओर चले जाएगा, तो ऐसा भी हम कह सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म तो मैंने बता ही दिया है, तेरह से तेरह रुपये के चौदह रुपये तक का टारगेट आप रख सकते हो, क्योंकि जैसे जैसे मैं बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर हेड एंड शोल्डर टाइप जैसा पैटर्न बनेगा तो बिल्कुल ये तेरह रुपये तक तो जाएगा ही जाएगा। बट वहीं पे अगर सपोर्ट लेके चले जाता है तो हेड एंड शोल्डर भी फेल हो जाएगा, बट ब्रेकडाउन दे देता है तो सीधा ही नीचे सात रुपये के नीचे आ सकता है। सो गाइस एक सिंपल सी स्ट्रैटेजी है, सिंपल सा एनालिसिस है। अब हमने यहाँ पर पैटर्न्स को तो देख लिया है, वही Vodafone Idea में अगर आगे बढ़े तो यहाँ पर आपको थोड़ी गिरावट देखने को मिलेगी। हालांकि रिकवरी कर ली है, बड़ी गिरावट आ गई थी, ग्यारह रुपये से स्टॉक नीचे आ गया था और फिर रिकवरी कर ली है तो यहाँ पर और पैंतीस पैसे तक की ही गिरावट है अभी करंट की अगर बात कर लूँ तो, और तीन पॉइंट अठारह परसेंट के हिसाब से ये गिरा है। और एक महीने में तो एक रुपये पिचासी पैसे तक स्टॉक बढ़ गया था चौदह पॉइंट अस्सी परसेंट के हिसाब से, और छः महीने में आप बढ़त देख सकते हो। और गाइस ये बढ़त कंटिन्यू रह सकती थी, बट कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें हो ही जाती है स्टॉक्स में जिसके कारण से गिरावट आ जाती है। और वही मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ से स्टॉक पाँच रुपये से ऊपर की ओर गया था और यहाँ से फिर ये नीचे आना स्टार्ट हो गया। तो देखते हैं यहाँ पर, अ, रिटर्न्स तो इसने अच्छे दिए हैं, चार रुपये नब्बे पैसे इससे भी ज़्यादा हो सकते थे, बट गिरावट आ गई। और वही गाइस अगर देखा जाए eighty five point, अ, twenty two percent के हिसाब से गिरा है। वही अब देखें तो स्टॉक का मार्केट कैप क्या कहता है, तो market cap thirty point thirty two thousand crore के आसपास का है। और मार्केट कैप के हिसाब से तो एक चीज़ क्लियर है गाइस कि एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आता है। और ओपन कहाँ हुआ था स्टॉक, दस रुपये पैंसठ पैसे के प्राइस पे ओपन हुआ था, हाई लगाया था दस रुपये पचहत्तर पैसे का और लो लगाया था दस रुपये पचास पैसे के आसपास का। और वही आगे बढ़े तो यहाँ पर आप देख सकते हो फिफ्टी टू का हाई यहाँ पर और सोलह रुपये अस्सी पैसे का है। हम ऊपर का एक्सपेक्ट कर रहे थे बट ये डाउन ट्रेंड में जाना स्टार्ट हो गया था। सोलह रुपये अस्सी पैसे का था फिफ्टी टू वीक्स का हाई और चार रुपये पचपन पैसे का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। और रेजिस्टेंस तो आज ग्यारह ग्यारह रुपये तक के आसपास दिखाई दे देंगे। और प्राइस परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, गिरा है फिर हल्का सा बढ़ा फिर गिर गया। तो यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस में 4.48% ये माइनस में है और कहीं ना कहीं वन मंथ का भी 14.80% माइनस में है और थ्री मंथ्स का 7.04% ये प्लस में है और ईयर एंड हाफ का 30.62% माइनस में है, वन ईयर का 10.50% माइनस में है और थ्री इयर्स का 42.37% माइनस में दिखाई दे देगा। और यहाँ पर ट्रेड वैल्यूज यहाँ पर तगड़ी देखने को मिल रही है। कल के दिन में भी देखे तो 28 करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू और 5 करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था। और वन वीक के एवरेज का भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर, अ, 27 करोड़ का ट्रेड वैल्यू और 7 करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा गाइस।
वन मंथ के एवरेज में ट्वेंटी नाइन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और टेन एट करोड़ का है कॉमन डिलीवरी। और आज मॉर्निंग में देख लें तो फोर करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू आपको देखने को मिल जाएगा गाइस। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हंड्रेड परसेंट बाइंग के यहाँ पर नजर आ रहे हैं। हंड्रेड परसेंट बाइंग के लिए लोग यहाँ पर कह रहे हैं गाइस। और वही आगे बढ़े, रेवेन्यूज़ कहीं ना कहीं अच्छे बढ़ रहे थे और दो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में नीचे आ गया। और नेट प्रॉफिट तो आप देख ही सकते हो 2017, 18, 19, 20, 21 तक ये, ये बिल्कुल माइनस में ही है, बड़ा नहीं। और वही बात कर ले इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तो seventy two point zero five percent की होल्डिंग यहाँ पर प्रमोटर्स की है। एफ I D I की होल्डिंग में one point thirty seven percent की होल्डिंग डी आई और एफ आई की है फोर पॉइंट टू परसेंट और पब्लिक होल्डिंग twenty two point thirty seven percent और अदर्स की बात कर ले zero point zero one percent की होल्डिंग देखने को मिल जाएगी। सो गाइस ओवरऑल हमने यहाँ पर Vodafone Idea का एनालिसिस कर लिया है और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.